नमस्कार, मैं प्रेरणा चौरसिया, आप देख रहे हैं drishti now. अभी हम मौजूद है राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के पास। उनसे अभी हम बात करने वाले हैं कि आखिर राज्यपाल ने जो 1932 खतियान के लौटा दिया गया है, इस पे इनका क्या कहना है।
देखिए, महामहिम का अधिकार है बिल लौटाने का, और वो विचार करने बोले हैं कि यदि कुछ त्रुटि है तो विचार कीजिए। एक नया बिल वापस नहीं हुआ है। कोई भी महामहिम को यदि वो ऐसा लगता है कि इसमें त्रुटि है तो वापस करते हैं, फिर हम लोग भेजेंगे। 1932 खतियान के आधार पर स्थानीय नीति जो हम लोगों ने मांगा है कि थ्री और फोर झारखंडियों के लिए रिजर्व हो। यदि पूरे देश में स्थानीय नीति नहीं है तो jharkhand में भी नहीं होना चाहिए। पूरे देश में अपना अपना राज्य का अपना अपना नीति है। Bihar में तो नियुक्ति नियमावली में साफ लिखा है कि Bihar के वासी होना चाहिए। यदि Bihar के वासी Bihar में होना चाहिए, बंगाल में बंगाली होना चाहिए, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेशी होना चाहिए। अभी अलग राज्य एक बार तीन राज्य हुआ है, एक छत्तीसगढ़ हुआ है, एक आपका उत्तराखंड हुआ है। तो अलग अलग अपना अपना स्थानीय नीति बनाया है। उस नीति के तहत हम लोग चल रहे हैं और निश्चित तौर पर 1932 के खतियान के आधार पर जब हम Bihar एकीकृत में 32 का स्थानीय थे तो jharkhand में क्यों नहीं होंगे। इसलिए हर हाल में 1932 का खतियान स्थानीय नीति बनेगा।
नियोजन नीति को हाईकोर्ट से लौटाने के बाद अभी फिर ये 1932 खतियान पे ऐसा हुआ, तो आपको ऐसा नहीं लगता कि बीजेपी के लोगों की तरफ से पार्टी में कुछ हलचल के लिए ये सब किया जा रहा है?
देखिए, जनता देख रहा है, बीजेपी कथनी और करनी क्या कर रहा है जनता देख रहा है। अभी जो नियोजन नीति हाईकोर्ट ने रद्द किया, फिर से हम लोग हाईकोर्ट का जो रद्द हुआ है फिर से नियोजन नीति बनवा रहे हैं और बजट सत्र के पहले नियोजन नीति बना देंगे और jharkhand और झारखंडियों के हित में होगा।
अभी नियोजन नीति की बात है जो बना था, आप देखे होंगे कि 20 आदमी कोर्ट में दायर किए थे और 20 आदमी में 19 आदमी बाहर का है, एक आदमी jharkhand का है। बता सकते हैं क्या हर्ष होगा jharkhand का, क्या झारखंडियों का हर्ष होगा? इसलिए नीति तो बनेगा, झारखंडी के हित में बनेगा।
ऐसे एक एक करके नीति ना लागू होने के कारण आपको क्या लगता है jharkhand सरकार पे अभी यहाँ की जनता फिर से पहले जैसा भरोसा कर पाएगी?
jharkhand सरकार कहाँ दोषी है? jharkhand सरकार तो नीति लाया था, यदि नीति नहीं लाता तो हम पचास हजार टीचर पद सृजन किए थे, ये महीना बहाल कर देते फरवरी के अंत तक। हाईकोर्ट की बात है, उच्च न्यायालय की बात है, उनको कौन काट काट सकता है? इसलिए लोगों को भारतीय जनता पार्टी के लोग दिग्भ्रमित कर रहा है, युवाओं को उस्का रहा है। हम लोग कहाँ दोषी है? हम तो बहाल करने के तैयार हैं। राज्यपाल वापस कर दिए हैं, फिर भेजेंगे। हम लोग रिक्वेस्ट किए कि ये नाइन शेड्यूल में आप इसको भारत सरकार को कानून बनाने के लिए भेज दीजिए। सिर्फ भारतीय जनता पार्टी छोड़ के जितने राज्य में <clears throat> अदर पार्टी है, सभी लोग महामहिम से मिलकर आग्रह किया गया था कि आप मैं हम लोग को जो आवेदन है भारत सरकार को भेजे, लेकिन वापस किए हैं कुछ त्रुटि बोल के, तो उस त्रुटि के लिए हम लोग फिर से भेजेंगे।
तो राज्यपाल ने आपको वो त्रुटि, मतलब आप लोगों को वो त्रुटि बतला दी है कि कहाँ पे क्या त्रुटि रह जा रही है जिसके कारण उन्होंने बिल को वापस लौटाया है?
देखिए, हम लोग भी उनका जो त्रुटि है वो भी अखबार में आया है, समीक्षा किया जाएगा। मान लीजिए त्रुटि है, समीक्षा किया जाएगा कि त्रुटि है कि नहीं है। अपने अपने समझ के अनुसार हम लोग भी महाधिवक्ता से राय लेंगे कि त्रुटि सही है कि गलत है। कानूनन बात है, कानून के दायरे में रहकर स्थानीय नीति 1932 लागू होगा। धन्यवाद।
जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी हमने शिक्षा मंत्री से बात की कि आखिर क्यों राज्यपाल ने 1932 खतियान को लौटा दिया। ऐसी खबरों के लिए बने रहें दृष्टि नाउ। मैं प्रेरणा चौरसिया।